नमस्कार प्रिय दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताने वाला हूं आरती करने के बाद में, पुष्पांजलि करने के बाद में हम भगवान को क्षमा याचना करते हैं, तो सारे श्लोकों की जानकारी देने वाला हूं। तो अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही हमारे सनातन धर्म से संबंधित जानकारियाँ शास्त्र प्रमाण के साथ मिलती रहती है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
ये मंत्र बोलते हुए अपने स्थान पर एक बार घूम जाएं, परिक्रमा करें। यानि कानि च पापानि जन्मांतरकृतानि च तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिण पदे पदे। फिर प्रणाम करें भगवान को, साष्टांग दंडवत या पंचांग, जिस प्रकार से आपको उचित लगे प्रणाम करें। नमः सर्वहितार्थाय जगदाधारहेतवे साष्टांगोऽयं प्रणामस्ते प्रणयेन मया कृत। प्रणाम करें। प्रणाम के बाद भगवान से क्षमा प्रार्थना करें। आवाहनं न जानामि न जानामि तवार्चनं पूजां चैव न जानामि क्षम्यतां परमेश्वर। मंत्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेश्वर यत्पूजितं मया देव परिपूर्णं तदस्तु मे। पापोऽहं पापकर्माहं पापात्मा पापसंभव त्राहि मां पार्वतीनाथ सर्वपापहरो भव। तव तत्त्वं न जानामि कीदृशोऽसि महेश्वर यादृशोऽसि महादेव तादृशाय नमो नमः। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव।
इन सभी श्लोकों के द्वारा आप भगवान से क्षमा याचना करें, फिर भगवान को भोग लगाएं और अपने आसन के नीचे जल डाल करके इंद्राय नमः इतना कह करके उस जल से तिलक करें, क्योंकि जितना भी आपने पूजा की है उसका भाग आपको मिल सके। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। जो भी आप सीखना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।